हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope you are all good. तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Application for Leave, यानी छुट्टी के लिए आवेदन पत्र, जो classes-8th, 9th and 10th के बच्चों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये कॉमन Application है। जैसे आपके घर पर कोई urgent pieceofwork आ गया है, या आप बीमार हैं, या आपको कहीं जाना पड़ा, तो उसके लिए आपको आपके school से छुट्टी लेनी पड़ती है और एक Application school में देनी पड़ती है, ताकि आपको कोई फ़ाइन ना लगे या आपको कोई पनिशमेंट ना दी जाए कि आप school नहीं गए। तो उसी के लिए एक नए फॉर्मेट से हम आपके लिए ये एक लेटर लेकर आए हैं जो 2020 का है कि आपको ये कैसे लिखना है। और एट द एंड हमने आपको वर्ड मीनिंग समझाने की भी कोशिश की है, जो मोस्ट कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं जो इसमें यूज़ हुए हैं उनका मतलब भी आपको यहाँ से याद रखना है। और इस video को आपको पूरा देखना है, और अगर video अच्छा लगे या आप इससे कुछ सीख पाएँ तो इस video को like, share और कमेंट करना मत भूलिए। तो बच्चों, my name is Duggal and you are watching Duggal Education. तो चलिए ये video शुरू करते हैं आपके लिए। तो सबसे पहले ये Application आपसे कैसे पूछी जाएगी। सबसे पहले आपका एग्जामिनर पूछ सकता है Application for Leave या write an application to your principal for leave. तो इन दोनों में से किसी भी फॉर्मेट में आपसे पूछी जा सकती है। फिर आपको जब शुरू करनी है तो कैसे शुरू करनी है, सबसे पहले आपको आपकी जो नोटबुक है उसकी लेफ्ट हैंड साइड से इसको शुरू करना है। तो सबसे पहले आपको टू लिखना है, फिर द Principal लिखना है, फिर आपको अपने school का नाम लिखना है। जैसे हमने लिखा है गवर्नमेंट मॉडल हाई school, तो यहाँ पर जो भी आपके school का नाम है वो लिखना है आपने। उसके बाद जहाँ पर है ये school आपका, तो हमने लिखा है चंडीगढ़। उसके बाद आएगी डेट, तो डेट हमने लिया है जैसे डेट 11 अक्टूबर 2020। आप जब ये लिखेंगे तो जो डेट आप हो की होगी, यानी जिस दिन ये लेटर आपको आपके school में देनी है वो डेट आप यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद सब्जेक्ट में लिखेंगे urgent pieceofwork, यानी आपको कोई ज़रूरी काम है और आपको छुट्टी चाहिए। फिर अगर आपके Principal सर हैं तो आप सर लिखेंगे, और अगर मैम हैं तो मैम लिखेंगे। चलिए आगे क्या लिखेंगे आप वो देखते हैं। फिर आपको लेटर शुरू करनी है। सबसे पहले आप लिखेंगे I beg to say that, कि मैं ये कहना चाहता हूँ, I have an urgent piece of work at home, कि मुझे आज मेरे घर पर कुछ ज़रूरी काम है। So I can not come to school today, इस वजह से मैं आज school नहीं आ सकता। Kindly grant me leave for one day and oblige, यानी कृपया करके मुझे एक दिन की छुट्टी दें जिसके लिए मैं आपका अति आभारी रहूँगा। उसके बाद आपको क्या लिखना है, इसके बाद लेटर आपको ख़त्म करनी है। फिर आपको अपनी जो नोटबुक है उसकी लेफ्ट हैंड साइड पर ही लिखना है थैंकिंग यू, आपका धन्यवाद, योर्स ओबीडेंटली, आपका आज्ञाकारी। फिर आपको अपना नाम लिखना है, फिर अपनी क्लास लिखनी है, फिर आपको रोल नंबर लिखना है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Application है जो कॉमन यूज़ है और ये आपको आनी चाहिए सबको। चलिए वर्ड्स मीनिंग देखते हैं जो हमने आपके लिए यहाँ पर अरेंज किए हैं। तो सबसे पहले वर्ड है हमारे पास urgent pieceofwork, जिसका मतलब होता है ज़रूरी काम।
फिर है से, से का मतलब होता है कहना। फिर है बैग, बैग का मतलब है निवेदन। फिर है कम, कम का मतलब है आना। फिर है होम, होम का मतलब है घर। फिर है लीव, लीव का मतलब है छुट्टी। काइंडली का मतलब है कृपया करके। फिर है ग्रांट, ग्रांट का मतलब है प्रदान करना। फिर नेक्स्ट वर्ड है आपका ओबीडेंटली, ओबीडेंटली को बोलते हैं आज्ञाकारी। और फिर है ऑब्लीग, ऑब्लीग को बोलते हैं आभारी। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स मीनिंग है जो आपको याद रखने हैं इस लेटर के साथ। तो बच्चों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। एंड ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल Duggal Education को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं। Thank you so much for watching this video. Thank you so much friends. We will meet you in next video. Thank you so much for watching.